तो दोस्तों, आज दिसंबर की पाँच तारीख है और आज की इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे बहुत ही खूबसूरत से इस एक विंटर फ्लावरिंग प्लांट के बारे में, impatiens के बारे में। बहुत से कमेंट्स आते हैं, कुछ एक ऐसे पौधे बताइए जिनको हम सेमी शेड में या शेड में ग्रो करें। हमारे जो गार्डन में है वो धूप बहुत ही कम देर की आती है, तो ये एक परफेक्ट ऑप्शन है ऐसी जगह पर फ्लावरिंग प्लांट ग्रो करने के लिए जिसको कम धूप चाहिए, कम देखभाल चाहिए, लेकिन बहुत अच्छे से बहुत ज्यादा क्वांटिटी के अंदर जो फ्लावर्स है वो प्रोड्यूस करता है। आज की इस वीडियो में इस पौधे की आपके साथ केयर भी शेयर करूंगा और repotting भी शेयर करूंगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और बताता हूं इस खूबसूरत से पौधे की सारी जानकारी। सबसे पहले अगर बात करें दोस्तों इस पौधे की प्राइस की, तो ये जो पौधा है आपको इसकी दो तरह की जो वैरायटीज हैं वो कॉमन नर्सरीज पर दिखाई देंगी। एक तो इसकी ये जो आप देख रहे हैं ये इसकी हैंगिंग बास्केट के लिए या टोकरी के लिए जो है वो परफेक्ट वैरायटी है। दूसरे इसकी जो वैरायटी आपको नर्सरीज पर दिखाई देगी वो प्लांट की तरह बिल्कुल ग्रो होने वाली वैरायटी रहेगी। दोनों वैरायटीज को अगर आप नर्सरीज पर impatiens कहकर मांगेंगे तो शायद नर्सरी वाले आपको ये प्लांट ना दे पाए। इसको आप नर्सरीज पर बालसम या gulmehndi कहकर मांगिए तो आपको ये पौधा वो झट से निकाल कर दे देंगे। प्राइस रेंज की बात करूं इसकी, इस तरह की जो टोकरी वाली वैरायटी रहती है इसका जो प्राइस है वो थोड़ा सा कम रहता है। जैसे मैंने अपनी प्लांट शॉपिंग की वीडियो में भी शेयर किया था, इस पौधे का जो प्राइस है वो फिफ्टी रुपीज़ के आसपास। और इसी की दूसरी जो प्लांट की तरह ग्रो होने वाली वैरायटी रहती है उसका जो प्राइस है वो हंड्रेड के आसपास। तो इस तरह की कुछ जो रेंज है आपको देखने को मिलेगी। दूसरी जो खास बात है इस पौधे में आपको बहुत से डिफरेंट डिफरेंट जो कलर्स हैं वो भी देखने को मिल सकते हैं। बहुत से इसमें मल्टीपल जो कलर्स हैं वो नर्सरीज पर इजीली अवेलेबल रहते हैं। इस पौधे को कटिंग से और सीड से दोनों तरह से ग्रो किया जा सकता है। आप इसको कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं क्योंकि इसकी जो स्टेम्स रहती हैं इसके अंदर थोड़ा सा मॉइस्चर या कह सकता हूँ पानी स्टोर रहता है। एक तरह से सक्कुलेंट की तरह बिल्कुल इसकी स्टेम्स रहती हैं। कुछ कुछ उसी तरह से ये बहुत ईजिली जो है वो प्रोपागेट भी हो जाती हैं। आप इनको ग्रो करने के लिए हल्का पानी दीजिए तो ये बिल्कुल धीरे धीरे आपके पास इसकी जो कटिंग्स हैं वो ग्रो करने लगेंगी। अगर बात करें इसके फ्लावरिंग सीजन की, तो ये जो पौधे हैं दोस्तों ये कह सकता हूँ कि अक्टूबर या नवंबर से लेकर जब तक कि बहुत ज़्यादा गर्मी ना पड़े आपके एरिया में तब तक ये पौधे बहुत अच्छे से फ्लावरिंग भी करते हैं। इन पौधों को आप सर्दी के मौसम में फुल सन में भी प्लेस कर सकते हैं, चाहे तो इनको आप पूरी धूप दीजिए सर्दी के मौसम में, लेकिन जैसे जैसे गर्मी बढ़ने लगे उस समय पर आप इन पौधों को सुबह की एक से दो घंटे की ही धूप दीजिए। वहाँ पर ये अच्छे से ग्रो भी करते हैं, अच्छे से फ्लावर्स भी प्रोड्यूस करते हैं। क्योंकि जैसे मैंने आपको स्टार्टिंग में ही बताया, ये ऐसे पौधे हैं जो छाया में, जो शेड में बहुत अच्छे से फ्लावरिंग प्रोड्यूस करते हैं।
तो चलिए जल्दी से अब इन पौधों की जो है वो repotting करते हैं। repotting के लिए मैंने यहाँ पर जो लिया है इस तरह से कुछ हैंगिंग बास्केट का यूज़ कर रहा हूँ। हैंगिंग बास्केट में एक अच्छा ड्रेनेज होल होना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपके पास जो बास्केट है उसके अंदर ड्रेनेज होल नहीं है तो आप उसके अंदर ड्रेनेज होल ज़रूर कर लीजिएगा। आप इसके लिए मिट्टी का गमला भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन मेरे पास इस समय जो है वो इस तरह की जो बकेट है वो बिल्कुल खाली पड़ी थी, तो इसका मैं यूज़ करूँगा। लास्ट ईयर भी मैंने इसी बकेट के अंदर इन impatiens के पौधों को ग्रो किया था। दूसरी जो इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये कि हैंगिंग बास्केट का लाइट वेट रहना, बिल्कुल हल्का रहना वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। इसके बेस में जो मैंने लगाया है वो देखिए इस तरह से कुछ मैंने इसके बेस को, इसके ड्रेनेज होल को कवर करने के लिए इस तरह से कुछ नारियल के छिलकों का इस्तेमाल किया है। नारियल के छिलके बिल्कुल लाइट वेट रहते हैं, इससे मैंने इसके ड्रेनेज होल को कवर कर दिया है। और नीचे बेस के अंदर मैंने थोड़ी सी जो कंपोस्ट है और राइस हस्क है उसका एक मिक्सचर जो है वो इसके कह सकता हूँ कि 30% तक के बेस के अंदर लगा दिया। ये जो बकेट है, ये बास्केट जो है, ये तकरीबन कह सकता हूँ कि 8 से 10 इंच की बास्केट है। Impatiens के इन पौधों की जो रूट्स हैं वो बहुत शैलो रहती हैं, छोटी रूट्स रहती हैं, इसलिए इनको कोई बहुत ज़्यादा गहरे पोट की रिक्वायरमेंट नहीं रहती। और जो दूसरी खास बात, अगर आपके वहाँ पर ठंडा एरिया तो पूरा साल आप इन बास्केट में इसको ईजिली जो है वो सर्वाइव भी करवा सकते हैं, ग्रो भी करवा सकते हैं। बाकी इसके जो पॉटिंग मिक्स में मैंने यूज़ किया है वो इस तरह से कुछ वो राइस हस्क है, उसके साथ कंपोस्ट है, कंपोस्ट के साथ थोड़ी सी आप कोको पीट भी यूज़ कर सकते हैं और थोड़ी सी मिट्टी, जिससे कि मिक्सचर जो है वो बिल्कुल वेल ड्रेन्ड रहे, थोड़ा सा मॉइस्चर को होल्ड करे लेकिन लाइट वेट रहे। ये देखिए मैंने अपने जो प्लांट्स हैं उनको पोट से बाहर निकाल दिया। कह सकता हूँ कि नर्सरी वालों ने बहुत ही हार्ड और बहुत ही गंदा सा एक सॉइल मिक्स जो है वो यूज़ किया है इस पौधे को ग्रो करने के लिए। तो इसकी सॉइल जो है वो मुझे सेवेंटी परसेंट तक जो है वो रिमूव करनी होगी। बहुत हार्ड और हैवी सॉइल है, बहुत ज़्यादा हैवी सॉइल का यूज़ किया गया है, चिकनी मिट्टी का इस्तेमाल किया गया है। ये देखिए मैंने इसकी सेवेंटी परसेंट तक जो है वो सेवेंटी टू एट्टी परसेंट कह सकता हूँ कि इसकी जो सॉइल है वो रिमूव कर दी है। सॉइल रिमूव करने के बाद इसकी जो रूट्स हैं वो बिल्कुल बाहर निकल आई हैं, ताकि इसकी जो रूट्स हैं वो अच्छे से जो भी हम इसको नया पॉटिंग सॉइल दे रहे हैं उसको उसके अंदर जो है वो ईजिली एडजस्ट हो सके। अब इसके मैं जो अपनी हमारा जो बास्केट है इसके अंदर मैं थोड़ी सी बेस में पहले अपना जो ये मिक्सचर है, एक इस मिक्सचर की एक लेयर जो है वो बना दूंगा। इस मिक्सचर को इस बेस के अंदर जो है वो सेट कर दूंगा। मिक्सचर को सेट करने के बाद कुछ इस तरह से प्लांट को हम यहाँ पर जो है वो प्लेस कर देंगे। बिल्कुल आसानी के साथ यहाँ पर जो प्लांट है हमारा, ये देखिए इस तरह से कुछ प्लेस कर दिया जाएगा। बस अब हम इसे करना क्या है, हमने जो बाकी का मिक्स है, सॉइल मिक्स है, उसकी साइड पर अच्छे से फिल कर देना है।
ये देखिए हमारे जो दोनों प्लांट्स हैं वो बिल्कुल लग कर रेडी हैं। अब ये नई ग्रोथ के लिए इस विंटर बिल्कुल तैयार है। इसको हम पहली बार अच्छे से पानी देंगे, पानी ताकि जो है वो ड्रेनेज होल से बाहर निकल जाए। और इनको सेमी शेड में प्लेस कर देंगे जहां पर इनको छन कर धूप मिले। उसके बाद चाहे तो हम इसको फुल सन में भी प्लेस कर सकते हैं और चाहे तो उसी तरह से सेमी शेड में ही ग्रो होने के लिए छोड़ देंगे। ये देखिए हमारा ड्रेनेज कितना अच्छा है पोट्स का। पानी देने के साथ के साथ ही जो है वो बिल्कुल ड्रेन आउट होने लगा। जो भी यहाँ पर अब गैप बनेगा इसको मैं फिर से सॉइल से जो है वो फिल कर दूंगा। इस तरह से देखिए जो गैप बन रहा है। और नेक्स्ट fertilizer कम से कम भी इसके लिए हम जो है वो 20 से 25 दिन के बाद ही स्टार्ट करेंगे। तो बस दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। फिर किस दिन मिलते हैं किसी और नए टॉपिक के साथ, किसी और नई वीडियो के साथ। तब तक के लिए bye, happy gardening, take care.